नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Jharkhand के युवाओं को शनिवार से मिलेगा बेरोजगारी भत्ता। Jharkhand की सरकार शनिवार से युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देना शुरू करेगी। पुरुषों को एक हज़ार रुपये जबकि महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन Ranchi से शनिवार को इस योजना की शुरुआत करेंगे। इसकी जानकारी Jharkhand के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने पलामू में दी है। बता दें, पलामू में आयोजित रोजगार मेला में भाग लेने के बाद मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने मीडिया को बताया है कि शनिवार से राज्य सरकार 80 प्रखंडों में सारथी योजना की शुरुआत कर रही है। सारथी योजना की शुरुआत के साथ साथ युवाओं को भी बेरोजगारी भत्ता देने की शुरुआत की जाएगी। मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने बताया है कि पहले सरकार की योजना थी पाँच हज़ार और सात हज़ार रुपये बेरोजगारी भत्ता देने की, लेकिन अब सरकार ने इसे संशोधित कर इसे एक हज़ार और पंद्रह सौ रुपये कर दिया है। बता दें, मंत्री ने बताया है कि राज्य में जितने भी निबंधित युवा हैं, जब तक उन्हें रोजगार नहीं मिलता तब तक सरकार उन्हें यह बेरोजगारी भत्ता देती रहेगी। राज्य सरकार शनिवार को सारथी योजना की भी शुरुआत कर रही है। राज्य के चार जगहों से एक साथ सारथी योजना की शुरुआत की जाएगी। यह योजना Jharkhand के चतरा, हजारीबाग, Ranchi और एक अन्य जिले में शुरू की जा रही है। Jharkhand के जनसेवकों की हड़ताल जारी, टेंट तंबू लगाकर धरने पर बैठे। Jharkhand में कृषि और अन्य क्षेत्र में सरकार की महत्वाकांक्षी योजनाओं को धरातल पर उतारने में सहयोग करने वाले राज्य भर के 1500 के करीब जनसेवक पिछले सड़सठ दिनों से हड़ताल पर हैं। इस दौरान राज्य भर के समक्ष धरना प्रदर्शन के बाद उन्होंने अपना आंदोलन नेपाल हाउस सचिवालय के पास शिफ्ट कर लिया है। Ranchi के डोरंडा स्थित नेपाल हाउस सचिवालय के सामने टेंट तंबू लगाकर जनसेवक धरना दे रहे हैं। उन्होंने मांगे पूरी होने तक यहीं दिन रात धरना पर बैठने की घोषणा कर दी है। बता दें, मुख्य रूप से राज्य के अन्नदाताओं और अधिकारियों के बीच कड़ी का काम करने वाले इन जनसेवकों का आरोप है कि 10 साल सेवा देने के बाद हर किसी का वेतन बढ़ता है, जबकि यहाँ वेतन ही घटा दिया गया। आंदोलित जनसेवकों ने कहा है कि हैरत की बात यह है कि जो दलील सरकार और विभाग दे रही है वह भी हास्यास्पद है। कृषि विभाग ने सेवा के 10 साल बाद यह कहकर पे स्केल को घटाया है। जब 2012-13 में वैकेंसी निकली थी उस समय विज्ञापन में ही गलत पे स्केल का जिक्र आ गया था, जिसे अब सुधारा गया। देवघर से पिस्तौल के साथ दो आरोपी गिरफ्तार, एंटी क्राइम चेकिंग के दौरान मिली सफलता। Jharkhand में मेले क्षेत्र में ड्यूटी पर तैनात पुलिसकर्मी कांवड़ियों की सुरक्षा के साथ साथ विधि व्यवस्था बनाए रखने में भी लगातार कार्य कर रहे हैं। इसके तहत शुक्रवार को दिन में नगर थाना क्षेत्र के सरकार भवन चौक के पास एंटी क्राइम चेकिंग के दौरान अवैध देसी पिस्तौल के साथ पुलिस ने दो युवकों को पकड़ लिया है। इस बारे में बरमसिया स्थित अस्थायी मेला ओपी बारह में तैनात गुमला जिले से मेला ड्यूटी के लिए आए डीएसपी प्रदीप कुमार ने बताया है कि मेले क्षेत्र में एंटी क्राइम चेकिंग की जा रही थी।
Jharkhand में छब्बीस हजार टीचर्स की जल्द निकलेगी वैकेंसी, सीएम ने नियुक्ति प्रक्रिया तेज करने का दिया निर्देश। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन शुक्रवार 14 जुलाई से 26 जुलाई 2023 तक विभिन्न विभागों की समीक्षा करेंगे। इसी कड़ी में शुक्रवार को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा संचालित योजनाओं की उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की। इस दौरान सीएम ने कहा है कि राज्य के बच्चों को बेहतर और गुणवत्तायुक्त शिक्षा देने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। इस सिलसिले में सरकारी विद्यालयों की मजबूत किया जा रहा है। विद्यालयों में आधारभूत संरचना और मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराने के साथ साथ पठन पाठन की न्यूनतम एवं आधुनिक तकनीकी से संबंधित संसाधन उपलब्ध कराए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा है कि प्राथमिक, माध्यमिक और प्लस टू विद्यालयों में शिक्षकों के खाली पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया तेज करें ताकि विद्यालयों का संचालन बेहतर तरीका से हो सके। Jharkhand को अदानी समूह उपलब्ध कराएगा 400 मेगावाट बिजली। Jharkhand में अदानी समूह राज्य को शर्तों के अनुरूप 400 मेगावाट बिजली सस्ते दर पर उपलब्ध कराएगा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से शुक्रवार को Jharkhand मंत्रालय में अदानी ग्रुप के प्रबंध निदेशक राजेश अदानी ने मुलाकात की है। इस अवसर पर राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, ऊर्जा विभाग के अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार, मुख्यमंत्री के सचिव विनय कुमार चौबे एवं अन्य वरीय अधिकारी उपस्थित थे। मुलाकात के क्रम में इस बात पर विचार विमर्श हुआ है कि Jharkhand सरकार एवं अदानी ग्रुप द्वारा स्थापित गोड्डा पावर प्लांट के बीच एमओयू को शर्तों के अनुसार 400 मेगावाट बिजली राज्य सरकार को उपलब्ध कराना है। उक्त बिजली को सस्ते दर पर उपलब्ध कराने की दिशा में शीघ्र कार्रवाई की जाए। Jharkhand में मानसून कमजोर, नहीं बरस रहे बादल। Jharkhand में मानसून कमजोर है, कम बारिश हो रही है, लेकिन यह भी सभी क्षेत्रों में समान रूप से नहीं हो रही। राज्य के सीमित हिस्सों में अधिक बारिश हो रही है, वहीं शेष स्थानों पर अल्प बारिश से खेती का कार्य ढंग से शुरू नहीं हो सका। मानसून की बेरुखी से मौसम विभाग के कई पूर्वानुमान गलत साबित हो चुके हैं। विभाग के ताज़ा पूर्वानुमान में भी राज्य में अगले दो दिनों के दौरान पश्चिमी और मध्य भाग समेत कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना व्यक्त की गई है। वहीं अधिक बारिश वाले चार जिले में केवल एक जिला साहेबगंज में सामान्य से अधिक बारिश हुई है। शेष तीन सामान्य लेकिन कम बारिश वाले जिलों में शामिल हो गए हैं। बता दें राज्य के 20 जिलों में कम बारिश से रोपा की स्थिति सबसे बुरी है। नक्सलियों की साजिश नाकाम, दो आईडी बरामद। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले में नक्सलियों के खिलाफ पुलिस का सर्च ऑपरेशन जारी है। इसमें पुलिस को लगातार सफलता भी मिल रही है। कोल्हान जंगल में नक्सलियों की ओर से पुलिस को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से लगाए गए दो आईडी बरामद किए गए हैं। इस तरह एक बार फिर नक्सलियों की साजिश Jharkhand पुलिस ने नाकाम कर दी है। यह जानकारी पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने दी है। उन्होंने कहा है कि नक्सलियों के खिलाफ पुलिस का अभियान जारी रहेगा। बता दें Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के कोल्हान जंगल क्षेत्र के गोइलकेरा थाना अंतर्गत रेला पारल गांव के आसपास जंगली व पहाड़ी क्षेत्र में नक्सलियों के खिलाफ सर्च अभियान जारी है।
बीआईटी मेसरा का अड़सठवां स्थापना दिवस, राज्यपाल और मुख्यमंत्री होंगे शामिल। Birla institute of technology Mesra BIT अपने स्थापना का अड़सठवां दिवस 15 जुलाई को मना रहा है। इस मौके पर बिरला सभागार में मुख्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा, जिसमें Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन उद्घाटन समारोह को संबोधित करेंगे। इसके अलावा पुरस्कार वितरण समारोह का आयोजन दोपहर अढ़ाई बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक किया जाएगा, जिसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शामिल होंगे। स्थापना दिवस पर संस्थान के छह पूर्व विद्यार्थियों और पाँच शिक्षकों को सम्मानित भी किया जाएगा। गौरतलब है कि बीआईटी मेसरा का स्थापना दिवस के अवसर पर यह कार्यक्रम प्रत्येक वर्ष आयोजित किया जाता है। बताते चले कि बीआईटी मेसरा के स्थापना दिवस पर देश और विदेश से संस्थान के पूर्ववर्ती विद्यार्थी भी शामिल होंगे। एकेडमिक कैलेंडर की तरह विद्यार्थियों को बुक, साइकिल और अन्य सुविधाओं के लिए शिक्षा विभाग जारी करे कैलेंडर। Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शिक्षा विभाग के आला अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। इस दौरान मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिए। इसमें खाली पदों को भरने, स्कूलों में बच्चों को पढ़ाई के लिए पठन पाठन की सामग्री का वितरण करने का निर्देश दिया गया। बता दें, राज्य के सरकारी स्कूलों में शैक्षणिक व्यवस्था सुदृढ़ करने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार को शिक्षा विभाग के आला अधिकारियों के साथ बैठक की। Jharkhand मंत्रालय में करीब तीन घंटे तक चली समीक्षा बैठक के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन प्राथमिक, माध्यमिक और प्लस टू विद्यालयों में शिक्षकों के खाली पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया जहां तेज करने का निर्देश दिया, वहीं अधिकारियों से बच्चों को पठन पाठन सामग्री, यूनिफॉर्म और छात्रवृत्ति आदि वितरण करने का भी कैलेंडर बनाने का निर्देश दिया है। Ranchi में निर्माणाधीन ड्रीम हाउस प्रोजेक्ट की गुणवत्ता को लेकर प्रदर्शन। केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी परियोजना लाइट हाउस प्रोजेक्ट, जिसके तहत गरीब परिवारों को कम पैसे में रहने के लिए नगर निगम क्षेत्र में आशियाना उपलब्ध कराने की केंद्र सरकार की योजना है, उसी के Ranchi प्रोजेक्ट के निर्माणाधीन भवन खंड एफ का एक हिस्सा विगत 10 जुलाई को देर रात्रि अचानक धराशायी हो गया। इस घटना के बाद आसपास रह रहे लाभुकों ने प्रोजेक्ट स्थल तक पहुंचने का प्रयास किया, जिसे रोक दिया गया। पटना लाठीचार्ज और भाजपा कार्यकर्ता की मौत की जांच करेगी पार्टी। पटना में 13 जुलाई को भाजपा कार्यकर्ताओं पर की गई लाठीचार्ज का विरोध करते हुए पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने एक उच्च स्तरीय जांच समिति का गठन कर दिया है। पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को संयोजक बनाया गया। बता दें, चार सदस्यीय टीम में सांसद मनोज तिवारी, सांसद बीडी राम और सांसद सुनीता दुग्गल को शामिल किया गया है। यह टीम शनिवार को घटनास्थल का दौरा करेगी। रघुवर दास ने बताया है कि पटना में 13 जुलाई को भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं पर बर्बरता तरीके से लाठियां चलाई गई, जिसकी वजह से भाजपा कार्यकर्ता विजय सिंह की जान भी चली गई। पटना रवाना होने से पहले उन्होंने बताया है कि पूरे मामले की जांच कर जल्द से जल्द रिपोर्ट को पार्टी अध्यक्ष को सौंपा जाएगा।
भाजपा के खिलाफ विपक्ष की गोलबंदी में शामिल होंगे Cm Hemant. 2024 के चुनावी जंग को लेकर गैर भाजपा दलों की गोलबंदी पटना के बाद बेंगलुरु में 17 से 18 जुलाई को दिखेगी। विपक्ष की इस बैठक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन Jharkhand मुक्ति मोर्चा की ओर से शिरकत करेंगे। मिली जानकारी के अनुसार इस दो दिवसीय बैठक में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 17 जुलाई को सुबह Ranchi से रवाना होंगे। इस बैठक में 24 गैर भाजपा दलों के नेताओं का महाजुटान होने की संभावना है। Jharkhand में जन्म मृत्यु निबंधन शत प्रतिशत को लेकर विशेष अभियान। राज्य में जन्म एवं मृत्यु निबंधन को शत प्रतिशत करने के संकल्प के साथ Jharkhand सरकार ने 14 जुलाई से 14 अगस्त तक विशेष अभियान की शुरुआत की है। सांख्यिकी विभाग द्वारा शुरू किए गए इस अभियान की शुरुआत मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने Jharkhand मंत्रालय में जागरूकता रथ रवाना कर किया। इस मौके पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मंत्री रामेश्वर उरांव ने जन्म एवं मृत्यु प्रमाण पत्र की उपयोगिता पर प्रकाश भी डाला। उन्होंने कहा है कि यह प्रावधान उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया, मगर Jharkhand जैसे राज्य में आज भी शत प्रतिशत निबंधन एक चुनौती बनी हुई है। आज भी लोग जन्म प्रमाण पत्र बनाने में उदासीन रहते हैं, जिसके कई कारण हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने की योग शिक्षकों के नियुक्ति की मांग। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण परिषद का पंद्रहवां दो दिवसीय स्वास्थ्य चिंतन शिविर शुक्रवार को देहरादून में शुरू हुआ। Jharkhand से स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता भी इस चिंतन शिविर में शिरकत कर रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया है कि शिविर के पहले दिन शुक्रवार को उन्होंने Jharkhand में स्वास्थ्य विभाग द्वारा संचालित विभिन्न योजनाओं की उपलब्धियों और भविष्य की कार्य योजनाओं को मजबूती से रखा। साथ ही राज्य के सरकारी स्कूलों में योग शिक्षक की नियुक्ति की मांग भी रखी है। उन्होंने कहा है कि यदि सरकारी स्कूलों में योग चिकित्सक की नियुक्ति हो जाए तो आम जीवन में स्वास्थ्य पर खर्च होने वाले अनुमानित खर्च में लगभग तीस प्रतिशत खर्च को रोका जा सकता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया से उन्होंने योग शिक्षक को वर्तमान में मिलने वाली राशि को बढ़ाने का आग्रह किया। साथ ही सीसीयू के निर्माण के लिए निर्धारित जमीन की बाध्यता को कम करने का भी अनुरोध किया है। गढ़वा में पीएम आवास योजना के प्रखंड कोऑर्डिनेटर की हत्या। Jharkhand के गढ़वा जिले में शुक्रवार की शाम भवनाथपुर प्रखंड के प्रधानमंत्री आवास योजना के प्रखंड कोऑर्डिनेटर 35 वर्षीय सिराज अहमद की सरेआम गोली मारकर हत्या कर दी गई। सूचना मिलते ही इलाके में सनसनी फैल गई। साथ ही शव देखने के लिए अनुमंडलीय अस्पताल में लोगों की भीड़ लग गई। सरेराह इस प्रकार हत्या किए जाने के बाद प्रशासनिक महकमा हतप्रस्त है। बताते चले कि सिराज प्रखंड कार्यालय से काम निपटाकर अपने घर गढ़वा थाने के झलुआ गांव आ रहे थे। इसी दौरान श्री वंशीधर नगर भवनाथपुर मुख्य मार्ग में तुलसी दामर घाटी में अज्ञात अपराधियों ने गोली मारकर हत्या कर दी है।
श्रावणी मेले से पाँच हजार किलो नकली खोआ और पेड़ा जब्त। राजकीय श्रावणी मेला महोत्सव बासुकीनाथ में आने वाले कांवरियों की सुविधा को देखते हुए dumka डीसी के निर्देश पर प्रसादी दुकानों की जांच पड़ताल की गई। शुक्रवार को खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी अमित कुमार ने विभिन्न पेड़ा दुकान से करीब पाँच हजार किलोग्राम नकली खोआ और पेड़ा जब्त कर उसे नष्ट किया है। खाद्य पदार्थों की स्क्रीनिंग जांच के लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा मोबाइल फूड टेस्टिंग लेबोरेटरी की प्रतिनियुक्ति की गई है। इसी क्रम में शुक्रवार को बासुकीनाथ स्थित विभिन्न खाद्य दुकानों में खाद्य सामग्रियों की जांच सुरक्षा पदाधिकारी अमित कुमार, dumka एवं साहेबगंज के दिनेश मरांडी तथा एमएफटीएल के खाद्य विश्लेषक उमेश कुमार एवं अन्य कर्मी द्वारा की गई। यूपी के कांवरिया की Jharkhand के dumka में मौत। वासुकीनाथ धाम में पूजा अर्चना करने के बाद यूपी के कांवरिया के अचानक हालात बिगड़ गई। साथ ही कांवरियों की सहायता से उसे फूलो झानो मेडिकल कॉलेज अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मृतक का नाम राजू मोची 45 वर्षीय था। वह यूपी के भदोही जिला अंतर्गत सूर्यमा थाना क्षेत्र के छनौरा गांव का रहने वाला था। साथी कांवरियों की माने तो उसने उन्हें आकर बताया था कि तबीयत ठीक नहीं लग रही है। कुछ देर तक वहीं उसे आराम किया। उसके बाद स्टेशन की ओर जाने के लिए उठा और बेहोश होकर गिर गया। केंद्रीय सरना समिति ने बाबूलाल मरांडी को दी बधाई। केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष बबलू मुंडा की अगुवाई में विभिन्न आदिवासी समाज के लोग मोराबादी स्थित बाबूलाल मरांडी के आवास पर उनसे मिले। उन्होंने भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने पर उन्हें बधाई दी। सरना अंगवस्त्र एवं बुक्के देकर सम्मानित भी किया गया। मौके पर बबलू मुंडा ने कहा है कि बाबूलाल के भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बनने पर आदिवासी समाज में खुशी की लहर है। आदिवासियों को पूरा विश्वास है कि जनजातीय लोगों की धर्म, संस्कृति, रीति रिवाज एवं परंपरा की रक्षा होगी, आदिवासी समाज का विकास होगा। इस मौके पर मुख्य पहान जगलाल पहान, संरक्षक सुनील टोपो, कार्यकारी अध्यक्ष शोभा कच्छप मौजूद थे। एनआईबीएम में एसटी एससी छात्र छात्राओं को फीस में 50 प्रतिशत की छूट। सरकारी नौकरी, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे, जेपीएससी की तैयारी कराने वाली कोचिंग संस्थान एनआईबीएम Ranchi में जल्द नई बैच शुरू होने वाली है। यह संस्थान 25 वर्षों से विद्यार्थियों को सरकारी नौकरी प्राप्त करवाने में सहयोग करता आ रहा है। बता दें, एनआईबीएम के द्वारा कंबाइंड कोर्स की फीस में अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए 50 प्रतिशत की विशेष छूट दी जा रही है। इसके लिए विद्यार्थियों को जाति आय प्रमाण पत्र और आधार कार्ड की फोटोकॉपी के साथ कार्यालय में और फ़ोन नंबर नौ तीन तीन चार सात दो छः दो सात आठ पर संपर्क कर सकते हैं।
Jharkhand में हुई है दुष्कर्म की कई दिल दहलाने वाली घटनाएँ। Jharkhand में दुष्कर्म की कई दिल दहलाने वाली घटनाएँ हुई है। कई बार तो करीबी ही इस घिनौनी घटना को अंजाम दे देते हैं। इसलिए अपने आसपास मौजूद दरिंदगों को पहचानना होगा। सिस्टम और समाज के जागे बगैर भय मुक्त माहौल बनाना संभव नहीं है। बता दें, Jharkhand में आए दिन दुष्कर्म की घटनाएँ देखने को मिल रही है। पुलिस और समाज की लाख कोशिशों के बावजूद बहू बेटियों को टारगेट किया जा रहा है। इंसान का इंसान पर से भरोसा उठने लगा है। मंगलवार की देर रात चाईबासा में एक विवाहित पर हैवान टूट पड़े। वहीं दूसरे दिन वह बेहोशी की हालत में मिली थी। श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी कैंपस में मारपीट। Ranchi में छात्रों के दो गुटों के बीच जमकर मारपीट हुई है। यह घटना doctor Shyama Prasad Mukherjee university campus की है। पुलिस ने मौके से चार छात्रों को पकड़ा है। दोनों ओर से थाना में मामला दर्ज कराए गए हैं। शुक्रवार को Ranchi के मोराबादी स्थित डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय कैंपस में छात्रों के दो गुटों में जमकर मारपीट हुई। मारपीट के दौरान छात्रों के बीच चाकूबाजी भी हुई है। मारपीट और चाकूबाजी में पाँच छात्र घायल भी हुए हैं। छात्रों के दो गुटों के बीच हुई मारपीट और चाकूबाजी में दोनों गुट के पाँच लोग घायल हुए हैं। 16 जुलाई से Jharkhand कांग्रेस शुरू करेगी भारत जोड़ो की बात आमजनों के साथ कार्यक्रम। Jharkhand कांग्रेस ने आज एक बड़े कार्यक्रम की घोषणा की है। बता दें, राहुल गांधी की बात को घर घर तक पहुँचाने के लिए राज्य भर में 16 जुलाई से भारत जोड़ो की बात आमजनों के साथ कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। इस कार्यक्रम का समापन 5 सितंबर को शिक्षक दिवस पर किया जाएगा। Jharkhand कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय में विधायक दल के नेता आलमगीर आलम और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने इस बात की जानकारी दी है। कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम ने कहा है कि राहुल गांधी ने जिस तरह से नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोली है, जिन मुद्दों को उन्होंने उठाया है, उससे अब लोगों को यह महसूस होने लगा है कि देश की तरक्की का रास्ता अमन चैन और प्यार मोहब्बत का रास्ता ही है। मुख्यमंत्री सारथी योजना तीन साल में दो लाख को रोजगार के लिए ट्रेनिंग। Jharkhand सरकार ने राज्य के युवाओं को निःशुल्क तकनीकी और रोजगार परक प्रशिक्षण देने के लिए मुख्यमंत्री सारथी योजना शुरू की है। योजना के पहले चरण में आगामी तीन वर्षों में दो लाख युवाओं को रोजगार परक ट्रेनिंग देने की लक्ष्य तय किया गया और इसके लिए कुल बाईस करोड़ रुपए राशि खर्च की जाएगी। राज्य सरकार के श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने इस योजना को लागू करने का जो संकल्प जारी किया है, उसके मुताबिक वित्त वर्ष 2023-24 में छः सौ इकसठ, दूसरे वित्तीय वर्ष में सात सौ चौंसठ करोड़ और तीसरे वित्तीय वर्ष में आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए की राशि खर्च की जाएगी।
Jharkhand हाई कोर्ट में नेता प्रतिपक्ष की सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य की विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष का मामला लंबित रहने पर विधानसभा सचिव से जवाब मांगा है। हाई कोर्ट ने पूछा है कि जब विपक्षी पार्टी द्वारा नेता प्रतिपक्ष के लिए किसी विधायक का नाम प्रस्तावित किया गया है तो क्या स्पीकर इस मामले का निर्णय सिर्फ इस आधार पर पेंडिंग रख सकते हैं कि उस विधायक के खिलाफ दल बदल का मामला चल रहा है। कोर्ट ने यह भी जानना चाहा है कि क्या हाई कोर्ट को यह शक्ति है कि वह विधानसभा के स्पीकर को नेता प्रतिपक्ष बनाने के लिए निर्देश दे सकता है। Jharkhand के जेलों में वार्डन के 600 पूर्व सैनिकों की भर्ती। पूर्व सैनिकों के लिए खुशखबरी है, बिना किसी लिखित परीक्षा के Jharkhand के जिलों में 600 पूर्व सैनिकों की बहाली वार्डन अर्थात कक्षपाल के रूप में होगी। नियुक्ति एक साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर होगी और सीधे इंटरव्यू से पदों को भरा जाएगा। बता दें, चार जिलों में 26 जुलाई से इंटरव्यू शुरू होगा। एक साल का कॉन्ट्रैक्ट समाप्त होने के बाद जरूरत के हिसाब से सेवा का विस्तार भी किया जा सकता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.